जहाँ एक तरफ दिल्ली के रामलीला मैदान में विपक्ष हुंकार भरेगा तो वहीं मेरठ से चुनावी रैली का आगाज आज देश के पीएम मोदी करेंगे। तीसरी बार मेरठ से चुनावी अभियान की शुरुआत की जाएगी। रैली में शामिल होंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। मंच पर पहली बार पीएम के साथ दिखेंगे आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी। पश्चिमी यूपी के आठ सीटों पर पहले चरण में मतदान होगा। मेरठ में 26 अप्रैल को दूसरे चरण में वोटिंग की जाएगी। तो आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मेरठ पहुंचेंगे और वहाँ पर चुनावी शंखनाद करेंगे। पीएम मोदी आज मेरठ के केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र मोदीपुरम में एनडीए की रैली को संबोधित करने जा रहे हैं। रैली में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ होंगे, बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी होंगे, आरएलडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत चौधरी होंगे, अपना दल एस की राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्रीय राज्य मंत्री अनुप्रिया पटेल होंगी, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष और यूपी सरकार में मंत्री ओम प्रकाश राजभर होंगे। इसके साथ ही एनडीए के कई नेता मौजूद रहेंगे। देखिए, कहा भी जाता है कि जिसने उत्तर प्रदेश को साध लिया उसने सेंट्रल को साध लिया, यानी कि देश के पीएम मोदी इसके जरिए कोशिश ये करेंगे कि केंद्र में सरकार बीजेपी की बरकरार रहे। तो मेरठ से पीएम मोदी भरेंगे चुनावी हुंकार। मेरठ से चुनावी अभियान की शुरुआत आज पीएम मोदी करेंगे। लगातार तीसरी बार मेरठ से फूकेंगे चुनावी बिगुल। पहली बार पीएम के साथ दिखेंगे जयंत चौधरी। शाम तीन बजे रैली को संबोधित करेंगे पीएम मोदी। वहीं मोदीपुरम स्थित केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान के मैदान पर रैली पश्चिमी यूपी की आठ सीटों पर पहले चरण में वोटिंग होनी है और उन्हीं सीटों को आज पीएम मोदी साधेंगे। 19 अप्रैल को पहले चरण का मतदान हो रहा है और सहारनपुर, कैराना, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, नगीना, मुरादाबाद, रामपुर, पीलीभीत में वोटिंग होगी। मेरठ में होगी 26 अप्रैल को दूसरे चरण में वोटिंग। देखिए, मेरठ में दूसरे चरण में वोटिंग होनी है, लेकिन पहले चरण के वोटिंग को साधने के लिए जो तमाम जिले हैं उन्हें साधने के लिए पीएम मोदी पहली रैली आज करने जा रहे हैं मेरठ के मोदीपुरम में। और यहाँ पर न केवल रैली की जाएगी बल्कि विपक्ष को किस तरह से पीछे छोड़ना है इस पर भी पूरा फोकस बीजेपी का रहेगा, पूरा फोकस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का रहेगा। तो फिलहाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ पहली बार आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी आपको मंच पर नजर आएंगे।